अगर आपको बालों में बहुत ज़्यादा dandruff है, flaking, scaling और खुजली हो रही है, स्कैल्प में ड्राइनेस है जिसकी वजह से बाल भी झड़ रहे हैं और ये dandruff ठीक होने के बाद बार बार वापस हो जाता है, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। स्कैल्प में फंगल इन्फेक्शन के कारण dandruff की प्रॉब्लम बढ़ती जाती है और साथ ही खुजली, इरिटेशन, ड्राइनेस और हेयर फॉल भी बढ़ता जाता है और ये किसी होम रेमेडी या नॉर्मल शैम्पू से ठीक नहीं होता है। इसलिए इन सभी प्रॉब्लम्स के लिए डॉक्टर्स द्वारा Scalpe plus expert anti dandruff shampoo use करने की सलाह दी जाती है, जो डॉक्टर्स की फर्स्ट चॉइस है और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिकेटेड शैम्पू है। एक बार यूज़ करने से ही आपको इसका इफ़ेक्ट दिखने लगता है। ये शैम्पू ग्लैनमार्क फार्मास्यूटिकल्स द्वारा बनाया जाता है और इसके 75 ml pack की एमआरपी अभी टू एटी रुपीज़ है। ऑनलाइन आपको ये टू सिक्सटी के आसपास मिल सकता है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें मेन कंटेंट कीटाकोनाजोल टू परसेंट और जिंक पायरिथियोन है, जिसमें कीटाकोनाजोल एक एंटीफंगल है जो dandruff पैदा करने वाले फंगस को ख़त्म करता है और जिंक पायरिथियोन dandruff को बार-बार होने से रोकता है और इससे होने वाली खुजली और हेयर फॉल को भी कंट्रोल करता है। साथ ही इसमें कंडीशनर भी है, इसलिए इसको यूज़ करने के बाद आपके बाल सॉफ्ट रहते हैं, रफ या ड्राई नहीं होते हैं। इसको यूज़ करने के लिए सबसे पहले अपने बालों को गीला करें और एक बर्तन में थोड़ा सा शैम्पू लें, उसको पानी के साथ मिक्स करके उसका एक सॉल्यूशन बनाएं। उसके बाद में अपने बालों में उसको लगाकर एक मिनट तक अच्छे से मसाज करें। जब आप एक मिनट तक उसको मसाज करेंगे तो उसके झाग पूरी तरह से ख़त्म हो जाते हैं। उसके बाद में उसको गर्म पानी से वॉश कर लें और फिर से थोड़ा सा शैम्पू का सॉल्यूशन बनाकर अपने बालों में तीन मिनट तक उसका मसाज करें और फिर से अपने बालों को वॉश कर लें गर्म पानी से। तो इस तरह से आपको इसका यूज़ करना है और इस शैम्पू को आपको एक महीने तक सप्ताह में दो से तीन बार यूज़ करना है। एक महीने बाद सप्ताह में एक बार यूज़ करना है। जैसे अगर आप सप्ताह में तीन बार हेयर वॉश कर रहे हैं तो एक बार स्कैल्प शैम्पू से करना है और बाकी दो दिन आप नॉर्मल शैम्पू से हेयर वॉश कर सकते हैं। तो ये थी पूरी जानकारी scalpe plus shampoo के बारे में। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और स्वास्थ्य और दवाइयों से रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।